यूपी में कांग्रेस की बस को लेकर हर पोल पल एक नया राजनीतिक मोड़ सामने आ रहा है। बीजेपी ने कांग्रेस की बस की लिस्ट में कई नंबर ऑटो, टैक्सी और कार के बताए हैं।
दो किलोमीटर तक लंबी लाइन है। ये पूरी बसें यूपी जाने के लिए।
इसके फौरन बाद सरकार की तरफ से कांग्रेस को यह कहा गया कि वो 12 बजे तक 500 बसें गाजियाबाद से और 500 बसें नोएडा में तैयार रखें। प्रियंका के दफ्तर की तरफ से फौरन UP सरकार को जवाबी चिट्ठी भेजी गई, जिसमें यह कहा गया कि बसें राजस्थान से लाई जा रही हैं और शाम पांच बजे तक बसें पहुंच जाएंगी।
पहले तो ये बसें कहाँ से आ रही हैं, कहीं सही बात करनी है तो उस पर आया जाए, विषयों पे आए, तथ्यों पे आए। क्या ये बसें पंजाब और राजस्थान से लेके नहीं आ रहे हैं? क्या ये श्रमिक पंजाब, राजस्थान, महाराष्ट्र से पैदल या साइकिल करके नहीं आ रहे हैं? क्या कांग्रेस की जिम्मेवारी या प्रियंका वाड्रा की जिम्मेवारी नहीं बनती कि अपने ही मुख्यमंत्रियों को कहा जाए कि आप कोई भी श्रमिक साइकिल या इस रास्ते, पैदल के रास्ते या अन्य कठिनाई के रास्ते से चलेगा तो जिम्मेवारी आपकी होएगी, आप बसें वहीं पे लगाओ। बॉर्डर पे ही क्यों और उत्तर प्रदेश में ही क्यों? वहां से वो जो आ रहा है श्रमिक, उसकी हालत आपको नहीं दिख रही है?
अगर हम एक हजार बसों की अनुमति चाहते हैं तो सरकार अनुमति देने में देर क्यों कर रही है? कल सरकार ने सूची मांगी, कांग्रेस पार्टी ने तत्काल सूची उनको प्रोवाइड कराई। सरकार रात को 12 बजे यह कहती है क्या कि बसों को लाकर 9 बजे तक आप उसे लखनऊ में खड़ी कर दीजिए। क्या यह व्यवहारिक है? सरकार को चाहिए कि एक नोडल अफसर नियुक्त करे और सारे कागज, जितने कागज कहे कि सरकार सारे कागज देने के लिए कांग्रेस पार्टी तैयार है, ये बसों का संचलन शुरू कराए, राजनीति बंद करे।
हमने तो मना ही नहीं किया है, हम तो कह रहे हैं आपने फिटनेस का दे दिया है, ड्राइवर की डिटेल दे दी, हम ले लेंगे। हम तो कल से बोल रहे हैं, इसमें तो कोई दो आपत्ति है ही नहीं हमें। आप यहाँ पर भी चिट्ठीबाजी करके पॉलिटिसाइज कर रहे हो, एक सिंपल प्रक्रिया को आप अपनाने को नहीं तैयार हो। हम तो कहते हैं आप स्वागत करो, डेलीगेशन मिला था मुख्यमंत्री जी से, हमने तो नहीं कहा कि मत मिलो, आपका लेटर हमने लिया।
तो मैं मानती हूँ कि ये इस तरह की ओछी राजनीति नहीं होनी चाहिए। हम सेवा भाव से सरकार के साथ श्रमिक मजदूरों को जो गरीब हैं और सड़कों पर बदहाल चल रहे हैं, उनकी मदद के लिए हम ये सरकार के साथ हम ये मदद करना चाहते हैं, उनके साथ कंधे से कंधा मिला के चलना चाहते हैं। और मैं आभार व्यक्त करना चाहती हूँ कि कांग्रेस पार्टी के इस प्रस्ताव को माननीय मुख्यमंत्री जी ने उत्तर प्रदेश की सरकार ने स्वीकार।